Hello friends, my name is Swapnil Srivastava और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल NAYI RAFTAAR। फ्रेंड्स, आपने नया laptop लिया है पर उसका बैटरी बैकअप आपको वैसा नहीं मिल रहा जैसा कंपनी क्लेम कर रही है और आपको लग रहा है कि आपके laptop में कुछ प्रॉब्लम है या उसकी बैटरी ख़राब है। बट जनरली 99% केसेस में ऐसा कोई भी प्रॉब्लम नहीं होता। हम ही कुछ छोटे-छोटे गलती करते हैं जिसके कारण हमें फुल बैटरी का बैकअप नहीं मिल पाता। तो इस वीडियो में मैं आपको कुछ टिप्स दे रहा हूँ जिन्हें आप फॉलो करेंगे तो आपको कंप्लीट बैटरी बैकअप मिलेगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले आप ये चेक कीजिए कि आपके laptop में बैटरी सेवर मोड ऑन है कि नहीं। ये आपको कहाँ मिलेगा? जहाँ पे टूल बार में आपका बैटरी का आइकन होता है, आप उसे क्लिक करेंगे तो वहाँ आपको बैटरी सेवर मोड मिल जाएगा। ये बाय डिफ़ॉल्ट 20% पे सेट रहता है, पर आप इसे चाहे तो 25-30% भी कर सकते हैं। इसका काम क्या है कि जब आपके laptop की बैटरी 20% पे आ जाएगी तो ये आपको इंडिकेट करेगा और इसके बाद आप अपने बैटरी को चार्ज में लगा देंगे और ये आपके laptop के बैटरी के लिए बहुत बेनिफिशियल है, तो इसे हमेशा ऑन रखिए। सेकेंड पॉइंट, अगर आप कोई भी एक्सटर्नल कंपोनेंट लगाते हैं जैसे कि हार्ड डिस्क या वेबकैम, तो इसे तभी प्लग इन कीजिए जब आपको इसकी ज़रूरत है, क्योंकि अगर आप इसे लगाए रखेंगे और आप उसे यूज़ नहीं कर रहे हैं तो भी उसका केबल आपके बैटरी को यूज़ करता रहेगा और आपके laptop की बैटरी ड्रेन होते रहेगी। तो ऐसे कंपोनेंट को तभी प्लग इन कीजिए जब आपको यूज़ करना है। आप अपने laptop के बैटरी को कभी भी 0% मत होने दीजिए, मतलब अपने laptop को बंद मत होने दीजिए। जैसे ही आपके laptop की बैटरी 20% पे आ जाए उसे तुरंत चार्ज पे लगा दीजिए और उसे कंप्लीट चार्ज करने की ज़रूरत नहीं है। इसे आप 80, 85, एट मैक्स 90% तक ही चार्ज कीजिए। इससे आपके बैटरी का साइकिल कंप्लीट चलता रहेगा और आपका बैटरी काफ़ी ज़्यादा दिनों तक चलेगा। तो इस पॉइंट को हमेशा ध्यान रखिए। आप अपने laptop को बहुत ज़्यादा ठंडे और बहुत ज़्यादा गर्म जगह पे चार्ज मत कीजिए, इससे आपके बैटरी के लाइफ पे अफेक्ट पड़ता है और आपको कंप्लीट बैकअप भी नहीं मिल पाता। तो कोशिश कीजिए कि नॉर्मल टेम्परेचर पे ही आप अपने laptop को चार्ज कीजिए। नेक्स्ट पॉइंट, मेक श्योर आपके laptop में सफिशिएंट रैम होना चाहिए। जैसे आपके वर्क की रिक्वायरमेंट है उतने रैम laptop में होना ही चाहिए। नहीं तो क्या होता है कि कम रैम होने से आपके मदरबोर्ड को ज़्यादा काम करना पड़ता है और वो ज़्यादा बैटरी कंज्यूम करता है। आप कितना रैम लेंगे अगर आपको ये जानना है तो इसके लिए मैंने laptop बाइंग गाइड की पूरे एक वीडियो बनाई है, आप उसे देख सकते हैं। मैं उसे आई बटन पे लिंक कर दे रहा हूँ, आप उस वीडियो को भी ज़रूर देखिए।
आप अपने laptop को चार्जर को एनी टाइम प्लग इन मत रखिए। आपको जब चार्ज करना है तभी आप उसे प्लग इन कीजिए और जैसे ही वो कंप्लीट चार्ज हो जाए उसे प्लग आउट कर दीजिए, क्योंकि उसमें करंट का फ्लो आता रहेगा और इससे आपके बैटरी ख़राब हो जाएगी। तो मेक श्योर आप तभी प्लग इन कीजिए जब आपको चार्ज करना है। आप अपने laptop के स्क्रीन के ब्राइटनेस को थोड़ा कम रखिए, क्योंकि आपके स्क्रीन की जितनी ज़्यादा ब्राइटनेस होगी वो आपके laptop के उतना ही बैटरी कंज्यूम करेगा। तो इस पॉइंट को भी आप इम्प्लीमेंट कीजिए। आप laptop में वाईफाई या ब्लूटूथ यूज़ करते हैं और यूज़ करने के बाद उसे ऑफ़ करना भूल जाते हैं और ये कांस्टेंट आपके बैटरी को यूज़ करता रहता है। इससे भी आपका बैटरी पे इफेक्ट में बहुत फ़र्क पड़ता है। तो मेक श्योर जैसा ही आपका इसका यूज़ कंप्लीट हो जाए आप अपने वाईफाई और ब्लूटूथ को ऑफ़ कर दीजिए। नाउ द लास्ट पॉइंट, अगर आपके बजट के लिए सूटेबल है तो आप हार्ड डिस्क के जगह एसएसडी यूज़ कीजिए। हालांकि एसएसडी थोड़ा एक्सपेंसिव है, पर ये आपके laptop के बैटरी को बहुत कम यूज़ करता है और यही नहीं, इससे आपके laptop के परफॉर्मेंस भी बहुत फास्ट हो जाएगी, तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं। तो ये थे कुछ छोटे-छोटे टिप्स जो हम अपने डेली लाइफ में अक्सर गलती करते हैं और इससे हमें laptop का बैटरी का वो एक्सपीरियंस नहीं मिल पाता जो हमें मिलना चाहिए। तो कैसा लगा आपको ये वीडियो? अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा तो इसे लाइक कर दीजिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं फिर ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक खुश रहिए, मस्त रहिए, बिंदास रहिए। Bye bye.